नमस्कार दोस्तों, target with competition exam channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आप सब्सक्राइब के आइकॉन और बेल आइकॉन को जरूर क्लिक करें। दोस्तों, आज बात करेंगे हम Iran के chabahar port की। चाबहार बंदरगाह जो कि भारत, अफगानिस्तान और Iran की एक महत्वाकांक्षी योजना है, जिससे भारत को क्या फ़ायदा होंगे इस वीडियो में उन, उन पर चर्चा करेंगे और बाकी देशों को क्या इसका महत्व है वो भी हम जानेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान और चीन पर क्या इस परियोजना का दुष्प्रभाव पड़ेगा वो भी हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं Iran का जो चाबहार एयरपोर्ट, जो chabahar port है वो भारत के मुंबई, पोरबंदर, इसके अलावा जो कांडला बंदरगाह है उनसे जुड़ाव भारत सरकार ने अध्ययन किया है कि अगर हम ये चाबहार पर जग पोर्ट बनाएं तो यहाँ से हमारे मध्य एशिया के द्वार खुल सकते हैं, खाड़ी देशों से आसानी से व्यापारिक मार्ग प्रशस्त हो सकता है और चीन की जो महत्वाकांक्षी ग्वादर एयरपोर्ट है, ग्वादर जो पोर्ट है उसके ऊपर जो वन बेल्ट उबेर योजना के तहत कार्य चल रहा है उस पर भी शिकंजा कसा जा सकेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें कि मुंबई और कांडला जो बंदरगाह है वो अफगानिस्तान तक Iran के रास्ते से जो भारत की जो खेप है या सहायता है वो भी आसानी से पहुंच सकेगी, यानी कि मध्य एशिया से और खाड़ी देशों से बहुत अच्छे संबंध इस पोर्ट के जरिए बन सकेंगे। तो भारत की ये योजना काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिससे कि भारत के तमाम शहर, तमाम जो पश्चिम मुंबई हो, कांडला हो, पोरबंदर हो, तमाम शहर मध्य एशिया या खाड़ी देशों से जुड़ सकेंगे और अंतर्राष्ट्रीय और समाजीय दृष्टि से ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, जिससे को भारत आने वाले समय में एक डेवलप कंट्री या विकसित राष्ट्र बनने में एक महत्वपूर्ण भूमिका ये पोर्ट अदा कर सकते हैं। तो जानते हैं दोस्तों चाबहार क्या है। तो चाबहार Iran में सिस्तान और बलूचिस्तान प्रांत का एक शहर है। यह एक मुक्त बंदरगाह है। मुक्त बंदरगाह का अर्थ है फ्री ट्रेड। इस बंदरगाह से जो भी व्यापार होगा वो एक फ्री ट्रेड होगा, उस पर कोई भी किसी भी तरह का कोई टैक्स नहीं लगेगा। यह ओमान के खिलाड़ी खाड़ी के किनारे स्थित है। यह Iran का सबसे दक्षिणतम शहर है जो कि अरब सागर से जुड़ता है। इस अधिकांश नगर के लोग बलूच हैं और बलूची भाषा बोलते हैं। अगर इतिहास के पन्नों में हम जाएं तो मध्ययुगीन यात्री अल बरूनी ने चाबहार को भारत को जाने, मध्य एशिया से जाने के लिए प्रवेश द्वार की एक संज्ञा दी है। चाबहार का अर्थ होता है चार झरने। तो ये चाबहार है जो कि मुंबई और कांडला को अरब सागर होते हुए जोड़ेगा, जिसमें पाकिस्तान का ये ग्वादर एयरपोर्ट है जो चीन और पाकिस्तान के महत्वाकांक्षी योजना है मध्य एशिया से जोड़ने वाली, कहीं ना कहीं इसको प्रभावित करेगा। तो दोस्तों ये भारत Iran और अफ़गानिस्तान की एक महत्वाकांक्षी योजना है। पहले कहीं ना कहीं अफ़गानिस्तान को ये होता था कि पाकिस्तान पर निर्भर रहना पड़ता था, पाकिस्तान से उसका बहुत सारा सामान आयात और निर्यात होता था, लेकिन और भारत को भी अफ़गानिस्तान की अगर सहायता करनी है वो भी पाकिस्तान होते हुए होती है। लेकिन जब ये चाबहार बन जाएगा तो भारत कांडला या मुंबई बंदरगाह के ज़रिए सीधा अफगान, Iran से होते हुए अफ़गानिस्तान तक व्यापार कर सकेगा। दोस्तों, इसके साथ साथ चीन की पाकिस्तान में जो पाकिस्तान या अन्य देशों के संग उबेर योजना बना रहा है, इसके अलावा मध्य एशिया से जोड़ने के लिए ग्वादर एवं जो पोर्ट है उस पर चीन के ने निवेश किया है, उस पर भी भारत भारतीय और Iran और अफ़गानिस्तान निशाना साधे हुए हैं इस चाबहार पोर्ट की वजह से। चीन भारत को स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स प्रोडक्ट के जरिए भारत को चारों तरफ घेरने की कोशिश कर रहा है। हाल ही में चीन ने पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह के विकास के लिए छियालीस अरब डॉलर करीब तीन हज़ार एक सौ इकतीस अरब डॉलर का निवेश किया है। इस कारण भारत भी अमेरिका और चीन के विरोध के बावजूद Iran के चाबहार बंदरगाह को विकसित करने के लिए बीस अरब डॉलर यानी कि तेरह सौ तिरसठ अरब की जो योजना शुरू करने के लिए 2015 में हस्ताक्षर कर चुका है। ये त्रिपक्षीय समझौता है जिसमें भारत, Iran और अफगानिस्तान भी शामिल है और इस पर जो ट्रेड भारत शुरू कर देगा वो 2017 के आखिर तक शुरू कर देगा। अभी फ़िलहाल में ही सुनने में आया कि भारत ने पहली बार गेहूं का अफगानिस्तान इस पोर्ट के जरिए निर्यात किया है। अब जानते हैं भारत का और Iran का चाबहार परियोजना से क्या-क्या महत्व है। भारत और Iran की ये जो परियोजना है चाबहार परियोजना, इसका बहुत बड़ा महत्व है। उधर पाकिस्तान को लगता है अगर यह परियोजना सफल हुई तो वो अलग थलग पड़ सकता है। इसकी दो तीन वजह हैं। पहली वजह कि इस परियोजना को पूरा होने के बाद इस ईरानी बंदरगाह के जरिए भारत को अफगानिस्तान तक सामान पहुंचाने का सीधा रास्ता मिल जाएगा। अब तक भारत की जो चीज़ें हैं पाकिस्तान के जरिए अफगानिस्तान तक पहुंचती थी। इसी परियोजना के जरिए भारत सामान सेंट्रल एशिया और पूर्वी यूरोप तक सामान भेज सकता है। तीसरी वजह यह भी है कि भारत ऐसी चाल चलता है जो पाकिस्तान को ओआईसी या फिर अरब जगत के जरिए उसे अलग थलग करने की कोशिश करता है। बात करें Iran जैसी सांस्कृतिक, राजनीतिक, रणनीतिक, आर्थिक शक्ति के भारत के अच्छे होने से पाकिस्तान को कैसे भा सकते हैं। पाकिस्तान इस्लामिक जगत में खुद को बड़ी ताकत के रूप में पेश करना चाहता है। परमाणु शक्ति बनने के बाद इस मकसद को कुछ हद तक यह कामयाब भी रहा है अरब जगत में। Iran उस लिहाज से भी उसका प्रतिद्वंदी भी है। अगर यदि भारत पूरी तरह से Iran का साथ हो तो स्वाभाविक है पाकिस्तान के लिए बहुत बुरी खबर है। अब देखते हैं भारत को क्या-क्या फ़ायदे होंगे। तो दोस्तों, chabahar port जो है वो Iran के दक्षिणी पूर्व प्रांत सिस्तान बलूचिस्तान में है, जो चीन द्वारा बनाए गए ग्वादर पोर्ट के काफ़ी नज़दीक है। चीन अपने व्यापार को मध्य एशिया, खाड़ी देशों और यूरोप तक ले जाने की कोशिश में है, जिसके लिए उबेर योजना बनाई है चीन के, चीन ने, और उसी की काट के लिए भारत और Iran अफगानिस्तान की मदद से chabahar port का निर्माण किया है, जिससे कहीं न कहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चीन पर शिकंजा कसा जा सके। इसके अलावा यह पोर्ट रेल रोड के माध्यम से Iran द्वारा बनाए गए अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर से भी जुड़ जाएगा, जिससे कि भारत का जितना भी सामान होगा आयात या निर्यात, वो सड़क मार्ग Iran के द्वारा जो बनाई गई सड़क है उसके माध्यम से एक देश से दूसरे देश तक पहुंचेगा। भारत अपना सामान मध्य एशिया रूस तक पहुंचाने में सक्षम होगा। यहाँ पर वह तेल, प्राकृतिक गैस और अन्य खनिज पदार्थों के बड़े भंडार पाए जाते हैं, जैसे कि खाड़ी देशों में, तो वहाँ से भारत आसानी से आयात भी कर सकेगा। ये सभी देश व्यापार का एक नया अवसर प्राप्त होगा। Iran Chabahar port free trade industrial zone भी बना रहा है, जिससे कि जिस पर कि किसी भी तरह का व्यापार करने में कोई भी टैक्स नहीं लगता। तो फ्रेंड्स, ये हमारा एक वीडियो था chabahar port के ऊपर। आपको कैसा लगा इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स इसके बारे में जान सकें। अगले वीडियो के साथ एक बार फिर मुलाकात करेंगे। Thank you very much.